नमस्कार, आशा करता हूँ आप ठीक होंगे। तो आज की कहानी है हमारी जसिका और मितेश पटेल केस के ऊपर। इंश्योरेंस के 18 करोड़ रुपए के लिए पत्नी की हत्या, मोबाइल ऐप ने खोला राज। दिखावे की ज़िंदगी हमेशा कईयों की ज़िंदगी बर्बाद करती है। इसका परफेक्ट एग्जाम्पल है जसिका और मितेश पटेल केस। ब्रिटेन में रहने वाली भारतीय मूल की जसिका पटेल को मितेश नाम के एक लड़के से प्यार होता है। कुछ समय बाद दोनों शादी कर लेते हैं, मगर इसी शादी के बाद जसिका का सामना एक ऐसे मितेश से होता है जिसकी कल्पना जसिका ने सपने में भी नहीं की थी। शादी के बाद पहले ही दिन से जसिका की ज़िंदगी नरक जैसी हो जाती है और फिर इस ज़िंदगी का अंत इतने दुखद तरीके से होता है कि सुनकर आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। तो आखिर जसिका के साथ क्या हुआ था और इस पूरे मामले में गुनहगार कौन था? इस केस से 18 करोड़ रुपए का इंश्योरेंस का क्या कनेक्शन था? तो कहानी शुरू होती है। भारतीय मूल की जसिका पटेल ब्रिटेन में फार्मेसी की पढ़ाई के दौरान एक कॉलेज में मितेश पटेल से मिलती है। मितेश पटेल भी एक भारतीय मूल के थे, तो दोनों की मुलाकात होती है और धीरे धीरे वो मिलते हैं। मिलने के दौरान ही उनकी दोस्ती हो जाती है और दोस्ती कब प्यार में बदल जाती है उन्हें भी पता नहीं चलता। जसिका मितेश पटेल से बहुत प्यार करने लगती है। फिर वो दोनों शादी करने का फैसला करते हैं और फिर वो दोनों अपने परिवार वालों से इस बारे में बात करते हैं। घर वालों को भी इस रिश्ते से कोई आपत्ति नहीं होती क्योंकि दोनों समझदार थे, पढ़े लिखे थे, तो वो इस रिश्ते के लिए मान जाते हैं। फिर जुलाई 2009 को ही बड़ी धूमधाम से जसिका और मितेश की शादी हो जाती है। शादी के कुछ साल बाद जसिका और मितेश अपना घर छोड़कर लिंथोरपर में रहने चले जाते हैं। यहीं जसिका और मितेश दोनों मिलकर रोमन रोड पर एक बड़ी सी फार्मेसी की दुकान भी खोलते हैं। इस फार्मेसी से ही कुछ दूरी पर ये दोनों एक बड़ा सा घर भी ले लेते हैं। यहाँ जसिका और मितेश का बिजनेस काफ़ी अच्छा चल निकलता है। अब इन लोगों के पास अपना एक अच्छा सा बिजनेस था, काफ़ी पैसा था, मगर अब भी इनकी ज़िंदगी में एक चीज़ की कमी थी और वो ये थी कि शादी के कई साल बीत गए थे मगर जसिका अब तक माँ नहीं बन पाई थी। कई साल तक जब जसिका माँ नहीं बन पाती तो वो मितेश के कहने पर आईवीएफ तकनीक के सहारे माँ बनने की कोशिश करती है, मगर आईवीएफ के पहले तीन अटेम्प्ट भी फेल हो जाते हैं। मगर आईवीएफ की चौथी कोशिश में कुछ चमत्कार सा होता है और 9 मई 2018 को जसिका के डॉक्टर बताते हैं कि इस बार की कोशिश कामयाब रही है। ये खबर सुनकर जसिका काफ़ी खुश होती है। अभी आईवीएफ वाली खुशखबरी मिले कुछ ही दिन हुए थे कि अचानक इस परिवार में कुछ ऐसा होता है कि खुशी मातम में बदल जाती है। तारीख थी 14 मई 2018, रात के आठ बजकर बीस मिनट पे जसिका का पति ब्रिटेन की नेशनल इमरजेंसी रिस्पॉन्स सर्विस पर ट्रिपल नाइन पर फ़ोन करता है और कहता है कि ऐसा लग रहा है कि उसके घर में चोरी हुई है और लुटेरों ने मेरी पत्नी पर भी हमला किया है, उसके हाथ पैर बंधे हुए हैं। इसके बाद मितेश के घर एंबुलेंस और पुलिस आ जाती है। इसके बाद डॉक्टर जसिका की जांच करते हैं और शुरुआती जांच के बाद ही डॉक्टर बता देते हैं कि जसिका की मौत हो चुकी है। फिर पुलिस जसिका की लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। साथ ही पुलिस जसिका के कातिल और लूटपाट करने वाले अपराधियों की खोज में भी लग जाती है। शुरुआती जांच में यह पता चलता है कि जसिका का आईफोन भी गायब हो चुका है। ये सब देखकर साफ पता लग रहा था कि मामला लूटपाट का है, मगर कुछ ही देर बाद पुलिस को एक बात खटकने लगती है कि घर में की गई घटना जरूर हुई है, मगर घर में फोर्स एंट्री नहीं है, मतलब जबरदस्ती घुसने के कोई भी सबूत नहीं मिलते। इसके बाद पुलिस को यह पता चलता है कि घटना को जिसने भी अंजाम दिया है वो कोई जान पहचान वाला ही था। पुलिस इस बारे में जब मितेश से बात करती है तो मितेश बताता है कि जब मैं घर पर था तभी सात बजे के आसपास जसिका ड्यूटी से वापस आई थी। जसिका के आने के बाद मैं बाहर पिज़्ज़ा लेने चला गया। फिर जब मैं पिज़्ज़ा लेकर वापस घर आया तो देखा कि जसिका यहाँ पड़ी हुई है। इसके बाद पुलिस ने मितेश के बयान ले लेती है और अपनी इन्वेस्टिगेशन चालू करती है। पुलिस घर की तलाशी लेती है। थोड़ी देर बाद घर के बाहर डस्टबिन में जसिका का आईफोन भी मिल जाता है। फिर पुलिस जसिका के फ़ोन की कॉल रिकॉर्डिंग और पूरे फ़ोन का डेटा निकलवाती है। साथ ही मितेश के मोबाइल की भी जांच पड़ताल शुरू करती है। जसिका और मितेश दोनों आईफोन यूज़ करते थे और दोनों के मोबाइल में हेल्थ ऐप मौजूद था। जब पुलिस जसिका के मोबाइल के हेल्थ ऐप के डाटा की जांच पड़ताल करती है तो पता चलता है कि सात बजकर दस मिनट पर जसिका घर में दाखिल हुई थी। उसके बाद से उसके मोबाइल में कोई भी एक्टिविटी रिकॉर्ड ही नहीं हुई। हालांकि कुछ मिनटों बाद उसके मोबाइल में चौदह स्टेप रिकॉर्ड होते हैं। इसके बाद मोबाइल में अगली एक्टिविटी रात के आठ बजकर चालीस मिनट पर रिकॉर्ड होती है, जब पुलिस वाले ने इस मोबाइल को घर के बाहर डस्टबिन से उठाया था। दूसरी तरफ पुलिस मितेश के मोबाइल के हेल्थ ऐप की जांच पड़ताल शुरू करती है तो पता चलता है कि ठीक उसी समय जब जसिका के मोबाइल में एक्टिविटी बंद हुई थी, मितेश के मोबाइल में एक्टिविटी एकदम से बढ़ गई थी। डाटा एनालिसिस से पता चलता है कि मितेश सात बजकर तीस मिनट के बाद अगले दस मिनट तक घर में लगातार इधर उधर भाग रहा था। पुलिस को यह बात समझ नहीं आ रही थी कि इमरजेंसी कॉल करने से पहले वह घर में भाग क्यों रहा था। इसके अलावा भी पुलिस के मन में कई सारे सवाल थे। फिर जसिका की मौत के तीन दिन बाद पुलिस मितेश से फिर पूछताछ करती है और साथ ही घर की भी फिर से तलाशी लेती है। घर की तलाशी के दौरान पुलिस को घर में एक बड़े से सूटकेस में सीसीटीवी का हार्ड डिस्क भी मिल जाता है।
जब उस हार्ड डिस्क की जांच की जाती है तो घटना वाले दिन यानी 14 मई 2018 को शाम के सात बज के दस मिनट पर जसिका काम से घर आती है। उससे पहले मितेश घर में मौजूद था। सीसीटीवी के मुताबिक शाम सात बजकर चालीस मिनट के आसपास मितेश घर के बाहर जाता है और पिज़्ज़ा लाता है और करीब आठ बजकर बीस मिनट पे मितेश वापस घर के अंदर आता है और फिर आठ बजकर बाईस मिनट पर इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर ट्रिपल नाइन पर फ़ोन करता है और फिर जो घर में घटना होती है वो भी बताता है। लेकिन अब सीसीटीवी की हार्ड डिस्क मिलने से साफ हो गया था कि ये सब मितेश ने ही किया है। अब पुलिस मितेश को अरेस्ट कर लेती है और उससे सख्ती से पूछताछ शुरू करती है। इस पूछताछ के बाद जो खुलासा होता है वो रोंगटे खड़े कर देने वाला होता है। मितेश के बयान के मुताबिक सात बज के दस मिनट पर जैसे ही जसिका घर के अंदर दाखिल हुई तभी पहले से ही मितेश ने सारी प्लानिंग कर रखी थी। मितेश ने पहले उसके गर्दन पर काफ़ी अधिक मात्रा में इंसुलिन का इंजेक्शन दे दिया। इसके बाद मितेश ने जसिका के मुंह पर बड़ा सा पॉलीथीन बैग डाल दिया। अचानक हुए हमले की वजह से जसिका जमीन पर गिर गई। इंसुलिन के ओवरडोज ने भी काम करना शुरू कर दिया और धीरे धीरे जसिका बेहोशी की हालत में चली गई। इधर मितेश ने प्लास्टिक बैग को जसिका के मुंह पर इस तरह लपेट दिया था कि जसिका सांस न ले पाए और धीरे धीरे बेहोश हो जाए और लगभग 20 मिनट के बाद जसिका की आखिरी सांसें भी थम गई। जब मितेश को यकीन हो गया कि जसिका मर गई है तो उसने जसिका के हाथ पैर बांध दिए और घर में इधर उधर भागने लगा, सारा सामान इधर उधर फेंकने लगा कि जैसे लगे कि घर में लूटपाट हुई है। इस सब के बाद उसने जसिका का मोबाइल बाहर रखे एक डस्टबिन में डाल दिया। फिर वो बाहर पिज़्ज़ा खरीद के लाया। फिर आने के बाद आठ बजकर बीस मिनट पे इमरजेंसी हेल्पलाइन पर कॉल करके घर में जो घटना हुई उसके बारे में बताया। इस हत्या के बाद पुलिस मितेश से कत्ल करने की वजह पूछती है। फिर जो खुलासा हुआ वो और भी चौंका देने वाला था। मितेश के बयान के मुताबिक 2008 से 2009 में उसने जसिका के साथ जो प्यार किया और फिर शादी की थी वो बस उसकी एक बड़ी प्लानिंग का एक छोटा सा हिस्सा था। दरअसल मितेश एक गे था जिसे महिलाओं में जरा भी रुचि नहीं थी। क्योंकि मितेश का परिवार बेहद ही धार्मिक था, इसलिए मितेश अच्छे से समझता था कि उसका परिवार इस बात को कभी भी स्वीकार नहीं करेगा। इसलिए उसने जसिका की मासूमियत और भोलेपन का फ़ायदा उठाते हुए उसके साथ पहले प्यार किया और फिर शादी का नाटक किया। उसने जसिका के साथ शादी जरूर की थी, मगर शादी के बाद उसने एक बार भी जसिका के साथ शारीरिक संबंध नहीं बनाए थे।
इसके बावजूद भी जसिका पूरी ईमानदारी से रिश्ते को निभाती रही, बस इसी उम्मीद में कि एक दिन सब ठीक हो जाएगा। मितेश एक तरफ जसिका से दूर भागता तो दूसरी तरफ हमेशा एक गे पार्टनर की तलाश में रहता, इसलिए उसने एक गे डेटिंग ऐप पर रजिस्टर भी करा था। इसी डेटिंग ऐप पर एक मुलाकात ब्रिटेन में रहने ही वाले भारतीय मूल के एक डॉक्टर अमित पटेल से होती है। डॉक्टर अमित पटेल भी गे ही थे। यही अमित और मितेश की दोस्ती होती है और फिर इन दोनों के मिलने जुलने का सिलसिला शुरू हो जाता है और ये दोनों ने कई बार शारीरिक संबंध भी बनाते हैं। मितेश अमित को लेकर इतना पागल हो जाता है कि उसी के साथ जिंदगी बिताने के सपने देखने लगता है। अमित के साथ मितेश की दिल लगी चल ही रही थी कि जसिका को कहीं से भनक लग जाती है कि मितेश एक गे है और वो एक लड़के के साथ रिलेशनशिप में है। फिर मितेश वादा करता है कि मैं कभी भी अमित से नहीं मिलूंगा, बस तुम ये बात किसी से कहना नहीं। जसिका मितेश की ये बात भी मान लेती है। इसी के कुछ समय बाद मितेश जसिका को आईवीएफ के जरिए बच्चा जन्म देने का प्लान समझाता है। जसिका इस पर भी मान जाती है। आईवीएफ के पहले तीन अटेम्प्ट तो नाकाम हो जाते हैं, मगर चौथे अटेम्प्ट में कामयाबी मिलती है। सभी काफ़ी खुश होते हैं, मगर यह खुशी ज़्यादा देर नहीं रहती, क्योंकि अगले ही दिन मितेश जसिका की हत्या कर देता है। दरअसल मितेश आईवीएफ के लिए एक साजिश के तहत तैयार हुआ था। कथित तौर पर उसने अपने गे पार्टनर डॉक्टर अमित के साथ मिलकर प्लान बनाया था कि जैसे ही आईवीएफ के जरिए जसिका प्रेग्नेंट होगी, तभी वो जसिका की हत्या कर देगा। इसके बाद उस फर्टिलाइजर एम्ब्रियो को लेकर डॉक्टर अमित के पास जाएगा और वहां सरोगेसी के जरिए बच्चे भी हासिल कर लेगा। साथ ही वो अमित से शादी भी कर लेगा और उसे पता था कि शादी के बाद उसे पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसलिए उसने पहले ही जसिका का 18 करोड़ का इंश्योरेंस करवा रखा था, ताकि जब जसिका मर जाए तो वो उन पैसों के साथ डॉक्टर अमित के साथ नई ज़िंदगी की शुरुआत कर सके। मगर पुलिस ने ऐसा नहीं होने दिया और ये सारे राज खुलने के बाद जसिका की हत्या के तीसरे दिन पुलिस ने मितेश को जसिका की हत्या के जुर्म में अरेस्ट कर लिया। इसके बाद मितेश और अमित को कोर्ट में पेश किया गया। मितेश को तो उम्र कैद की सजा हुई, पर अमित के खिलाफ सबूत ना मिलने के कारण उसे छोड़ दिया गया। तो आज की कहानी में बस इतना ही। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में बताइएगा ज़रूर, और इसी तरह की क्राइम से रिलेटेड रोचक कहानी सुनने के लिए हमारे Illuminati चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।